So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Alok Industries LTD के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल रही है और बिल्कुल यहाँ पर जो आंकड़े आप देखने वाले हो, लोग क्या कह रहे हैं स्टॉक को लेकर, वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो गाइस ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है आपके लिए और अगर आप नए इन्वेस्टर हो और आप Alok Industries में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो वीडियो बिल्कुल आपके लिए है गाइस और बिल्कुल आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्टॉक है। और अगर देखा जाए तो बिल्कुल मुकेश अंबानी, जो अंबानी है उनका ये स्टॉक है और बिल्कुल आने वाले टाइम में तगड़े रिटर्न ये स्टॉक दे सकता है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें करने वाले हैं इस वीडियो में और वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं Alok Industries Ltd के बारे में। करंट प्राइस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो इक्कीस रुपये सत्तर पैसे का स्टॉक का करंट प्राइस चल रहा है और देखा जाए ज़ीरो पॉइंट पैंतीस पैसा स्टॉक आज बढ़ा है। साथ ही अगर बात करें तो 1.64% की तेज़ी हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है। वही गाइस अब बात करते हैं सीधा चार्ट की। तो चार्ट पर हम बात करेंगे पहले फोर आवर टाइम फ्रेम पर क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। तो फोर आवर टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक ब्रेकआउट का हम वेट कर रहे हैं और यहाँ पर अगर देखो तो क्या पैटर्न है, तो कुछ इस तरीके का पैटर्न है गाइस। और ये जो ऊपर की जो ट्रेड लाइन हमने बनाई है एक इम्पॉर्टेंट ट्रेड लाइन है। अगर इसे ए यहाँ पर किसी भी लेवल के अंदर अंदर ब्रेक कर देता है तो अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर मिल सकते हैं और बिल्कुल स्टॉक में एक तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। और टारगेट यहाँ पर क्लियर है हमारे छब्बीस रुपये अट्ठाईस रुपये टारगेट हम यहाँ पर रख सकते हैं। वही गाइस अगर देखें तो स्टॉक में अच्छा मोमेंटम आ गया है और तेज़ी भी बता रहा है। और यहाँ पर क्या हुआ था तो यहाँ पर भी जैसा कुछ इस तरीके का पैटर्न बन रहा है, यहाँ पर भी वही पैटर्न था और यहाँ पर ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक सीधा गया था ऊपर, उसके बाद स्टॉक आया है नीचे। अब ब्रेकआउट अगर मिलता है तो सीधा बत्तीस रुपये का लेवल भी हमारा यहाँ पर टारगेट रहने वाला है। और सपोर्ट लेवल में इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर भी ये ऑलरेडी एक सपोर्ट ले चुका है। तो गाइस बिल्कुल ये स्टॉक ऊपर जाने की तैयारी में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। या हो सकता है गाइस इस लेवल को भी ये ब्रेक कर दे तो नीचे की ओर आ सकता है, बट अच्छा सपोर्ट लिया है इसने, इस लेवल पे अच्छा सपोर्ट लिया है तो बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो स्टॉक में। तो गाइस यहाँ पर Alok Industries के चार्ट की हमने बात कर ली। अब बढ़ते हैं हम आगे और देखें तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक कितना बड़ा है, तो ज़्यादा बढ़त नहीं है।
बढ़त भी हमें देखने को मिली और कहीं ना कहीं ब्रेकआउट भी देखने को मिला। तो यहाँ पर आप जो एक चीज़ देख रहे हो, इस लेवल को भी मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश कर देता हूँ। तो इस लेवल को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो गैस मैं तो कहीं ना कहीं इस लेवल को भी इसने ब्रेक यहाँ पर करता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। हाँ, ये परफेक्ट है गैस, ये वाला पैटर्न। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर से यहाँ पर से ब्रेक नहीं कर पाया, यहाँ पर ब्रेक किया है, स्टॉक गया है ऊपर की ओर, अब ये रिट्रेस कर रहा है और यहाँ से जा सकता है ये ऊपर। तो ऐसा कुछ पैटर्न हमें इजीली यहाँ पर पता चल जाएगा। और पाँच दिन के टाइम फ्रेम, एक महीने के टाइम फ्रेम पर एक रुपया दस पैसा स्टॉक गिरा है चार पॉइंट बयासी परसेंट के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए तो छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो ज़ीरो पॉइंट पचानवे पैसे तक स्टॉक यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल रही है। साथ ही बात करें यहाँ पर फोर पॉइंट फिफ्टी एट परसेंट की तेज़ी हमें देखने को दिखाई दे रही है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो छः वन ईयर एंड हाफ के पैटर्न पे तो स्टॉक गिरा है एक रुपये पच्चीस पैसे तक, एक रुपया पच्चीस पैसे तक गिरा है गाइस। और वही अगर बात करें तो यहाँ पर भी हम एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। तो इस लेवल से यहाँ पर अगर देखो तो इस लेवल से अगर यहाँ पर हमें मिलता है ब्रेकआउट तो अच्छा मूवमेंट आ सकता है ऊपर की ओर और अच्छे लेवल्स हमें यहाँ पर मिल सकते हैं। और वही यहाँ पर तैयारियाँ चल रही हैं। और देखा जाए minus seven point eighty six percent के हिसाब से स्टॉक गिर रहा है। वही अगर गाइस बात करें क्या कुछ आज स्टॉक में हुआ है तो स्टॉक ओपन हुआ था इक्कीस रुपये के प्राइस पे, हाई लगाया था बाईस रुपये पचपन पैसे का और लो लगाया था बीस रुपये नब्बे पैसे का। मार्केट कैप अगर देखें दस पॉइंट सतहत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैप भी आपको देखने को मिल जाएगा। मार्केट कैप के हिसाब से बिल्कुल एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आ जाता है ये स्टॉक। और गाइस वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्या कुछ फिफ्टी टू वीक्स का हाई है और क्या कुछ लो है। तो हाई की अगर बात करूँ तो यहाँ पर तीस रुपये पच्चीस पैसे का हाई हमें देखने को मिल रहा है और लो की अगर बात करें अठारह रुपये सत्तर पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही बढ़ते हैं आगे और देखते हैं रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल क्या कहते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल में जो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है वो यहाँ पर इक्कीस रुपये तिरसठ पैसे का दिखाई दे रहा है। सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल इक्कीस रुपये बयानवे पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल बाईस रुपये जीरो आठ पैसे का दिखाई दे देगा। सपोर्ट लेवल की अगर बात करें तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल है इक्कीस रुपये अठारह पैसे का और सेकंड सपोर्ट लेवल है इक्कीस रुपये जीरो दो पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल है बीस रुपये तिहत्तर पैसे का। तो गाइस रेजिस्टेंस लेवल और यहाँ पर सपोर्ट लेवल क्या कुछ है हमने डिस्कस कर लिया। बात करते हैं प्राइस परफॉर्मेंस की, तो वन वीक का अगर देखा जाए तो यहाँ पर 1.41% यहाँ पर प्लस में है। बाकी वन मंथ का देखो, थ्री मंथ का देखो या ईयर ऑन हाफ का, या फिर देखो आप वन ईयर का, तो यहाँ पर माइनस में दिखाई दे रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा माइनस में था। बट थ्री इयर्स की अगर बात करूँ तो यहाँ पर पॉजिटिव आया था 453.85%। वही गाइस अब बढ़ते हैं ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की ओर। तो ट्रेड वैल्यू की अगर बात करें वन करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और साथ ही अगर बात करें एस्टरडे की तो 65 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 31 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक का एवरेज यहाँ पर 65 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और 30 लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ का एवरेज 69 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और 31 लाख के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगी। वही अब देखें तो यहाँ पर क्या कुछ कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से कहा जा रहा है, तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े अगर देखे जाए तो 94% लोग जो है यहाँ पर बाइंग के लिए कह रहे हैं और 1% जो लोग हैं यहाँ पर सेल के लिए कह रहे हैं और 5% लोगों का यहाँ पर होल्ड के लिए कहा जा रहा है। तो होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, सेलिंग के लिए भी कहा जा रहा है और बाइंग के लिए भी यहाँ पर कहा जा रहा है गाइस। वही अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं रेवेन्यूज़। तो रेवेन्यूज़ क्या कुछ है। रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यूज़ गिरे हैं। तो यहाँ पर अगर देखो 2017 का रेवेन्यू 8,723 करोड़ है, 2018 का 5,513 करोड़ और 2019 का है 3,352 करोड़ और 2020 का है 3,328 करोड़ और 2021 का है 3,847 करोड़। साथ ही बात करें अगर नेट प्रॉफिट की तो 2017 का है माइनस तीन हज़ार बहत्तर करोड़, 2018 का है माइनस अठारह हज़ार पाँच सौ उनासी करोड़, 2019 और 20 में पॉजिटिव था और 2021 में फिर से नेगेटिव आ गया है। प्रमोटर्स की बात करें तो 75% की जो होल्डिंग है वो है प्रमोटर्स की, पब्लिक होल्डिंग है 22.88% की और जो यहाँ पर डीआई और एफआई की होल्डिंग है 1.39% की होल्डिंग उनकी भी देखने को मिल जाएगी। सो गाइस यहाँ पर हमने लेवल्स डिस्कस कर लिए और वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.